जियां हैलन मसकार, स्वाकत एक बाद फिर से आप सभी काप की ही अपने हर्याना मौसम समाचार के इसे ताज़ा अपडेट में यहाँ आज हम आपने बाद फिर से लेकर के आगे हैं हर्याना मौसम समाचार अगर आप हर्याना के किसी बिजले से इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक पेरा से लाइक करें ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को सेर जरूर करें अगर आप हरियाना जिले की मौसम की ताज़ा खरपाना चाहते हैं तो प्लीज इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले सभी लिटेस्ट वीडियो सब से पहले मिले जियां हमा को दादे राजमे बारिस और ओला वरस्टी से बदले मौसम के मिज़ाज तीन फरवरी यानि कल से फिर से परस्टी विचोप होगा एक्टिव जाने मौसम का पूरा अपडेट जियां अगर आप हर्याना से हैं तो प्लीज कमेंट बाक्स में अपने जिले का नाम आवाज से लिखें जियां हमा कोदा ने प्रेस में बुदवार को ही ओला वरस्टी और वरसा से मौसम बदल गया है तापमान में उछाल हुआ साथ ही अब तीन फर्वरी से नया पस्टी विचोप एक्टिव होगा जो तीन दिन तक वरसा कर सकता है यह भूमत सागर से एक्टिव होकर अफगानिस्तान और पाकिस्तान से होता हुआ नार्थ इंडिया को प्रवेश करेगा वही इसके पहाडों में बर्वारी के साथ ही मैदान इलाकों में वरसा होने की संभावना है वही मौसम बेग्यानी को कहना है कि बुद्वार को पस्टिवी चोप को लेकर क्लाउड के चलते हो लावरश्टी हुई है प्रदेश के जजजर में 25 एम तो करनाल में 12 एम वही यमनानगर में 12 एम हिसार में 10 एम रोतक में 20 एम जीन में 9 एम भिवानी में 6 एम अंबाला में 6 एम गुरुगराम में 0.95 एम वरसा हुई मौसम में तेजी से बदलाव हो रहा है मौसम में ग्यानों के तरब से 31 जनवरे के बाद से वर्षा होने की संभाना ब्यक्तिक किये गई थी वही हम आपको उता दें परस्वी पिछो ब्यक्ति होने से प्रदेश में उलाव रष्टी और वर्षा होई ये इसके साथ ही नियुंतम और अधिक्तम तापमान में गयब कम हुआ है वर्षा के नियुंतम तापमान में उच्छाल हुआ है ग्रुग्राम तर नियुंतम तापमान 33 तीन तीन तिरी तक पहुश गया है वही हम आपको बता दें इसी पकार अंबाला में दोनों तापमान में गयब कम हुआ है हरियाना क्रसी विद्याला के क्रसी मौसम विग्यान भाके विभागाते जाक्टर मदन खिचन ने बता है तीन से पंच फरवेता के एक्टिव होगा यह विच्छोब हलका होगा इससे तीन दिन तक वर्षा होने की संभावना बनी हुई है जियान यहती हरियाना से जुड़ू ही मौसम की ताज़ा अपडेट मिलते हैं आप सभी को अगले वीडियो में तब तक इससे यूटूब चैनल के साथ लगाता जुड़े हीगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले सभी लाट आइस वीडियो सब से पहले मिले तब तक के लिए जैंद जबर